हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 29 दिसंबर 2022 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। आज की जितनी भी इम्पोर्टेंट और एग्जाम ओरिएंटेड न्यूज़ होगी वो इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे, फ्रंट पेज पे आपको लेफ्ट हैंड साइड में एक न्यूज़ नज़र आएगी, इसको थोड़ा ऑब्जर्व करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है और पूरे साल ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रही। तो 2023 में जब प्री होगा तो इससे रिलेटेड सवाल जो पूछे जा सकते हैं। रिसेंट में हुआ क्या है कि उत्तर प्रदेश में जो उत्तर प्रदेश हाई कोर्ट है या इलाहाबाद हाई कोर्ट हम जिसको बोलते हैं, उन्होंने एक जजमेंट दी ओबीसी रिजर्वेशन को लेकर, किसमें, लोकल पोल्स के अंदर, यानी 73 और 74 जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुए थे, जहां पर लोकल गवर्नमेंट, जिसको अगर आप ग्रामीण क्षेत्र पर बात करें तो रूरल लोकल बॉडी और शहरी क्षेत्र पर बात करें तो अर्बन लोकल बॉडीज़ के बारे में डिस्कशन है। इस जब ये अमेंडमेंट हुआ था 73 और 74, तो इसमें दो तरह के प्रोविजन थे। एक था कंपलसरी, यानी आपको फॉलो ही करना पड़ेगा, एक था वॉलेंटरली, आपको उसको फॉलो कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं। देखो यहाँ पर इश्यू क्या था कि जो उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट है वो चाहती थी ओबीसी रिजर्वेशन लोकल पोल्स के अंदर हो, लेकिन इलाहाबाद हाई कोर्ट ने इसको अलाउ नहीं किया। बहुत सारे फैक्टर्स हैं, है ना, ओबीसी रिजर्वेशन को लेकर। ये केवल उत्तर प्रदेश का इश्यू नहीं है, देश के अलग-अलग राज्यों में ये इश्यू रहा है, चाहे महाराष्ट्र हो, मध्य प्रदेश हो, उड़ीसा हो, हरियाणा हो, इन सारे स्टेट में ओबीसी रिजर्वेशन को लेकर काफ़ी लीगल डिस्प्यूट हुआ है। हालांकि अभी हरियाणा के अंदर जो लोकल पोल्स हुए उसमें ओबीसी रिजर्वेशन कुछ ना कुछ इंक्लूड किया गया, कितना किया गया एग्जैक्टली आइडिया नहीं, लेकिन उसमें कुछ ना कुछ इम्प्लीमेंटेशन किया गया। अब इस पूरे सिनेरियो को समझते हैं कि 73 और 74 जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ था, संविधान में संशोधन हुआ था, उसमें कंपलसरी और वॉलंटरी का क्या प्रोविजंस है। तो ऐसे कुछ प्रोविजन जो आपको फॉलो करना पड़ेगा, यानी सेंट्रल गवर्नमेंट ने कानून बनाया और उसमें स्टेट गवर्नमेंट को जब ये कानून बनाया था तो उसमें ये कंपलसरी प्रोविजन थे कि पहली बात तो आप ग्राम सभा कंस्टिट्यूट करिए, जो विलेजर वोटर हैं उनको उनके रूप में पंचायत एस्टेब्लिशमेंट होगी विलेज लेवल पर, फिर इंटरमीडिएट होगी जिसको हम ब्लॉक समिति बोलते हैं, फिर जिला परिषद होती है कुछ गांव को मिलाकर, ठीक है। इनके डायरेक्ट इलेक्शन होने वाले हैं, पहली बात। इसके बाद जो चेयरमैन होगा, जो इंटरमीडिएट और डिस्ट्रिक्ट लेवल का, इनका इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है। 21 ईयर मिनिमम एज रखी गई थी इलेक्शन को कॉन्टेस्ट करने के लिए, वोट करने के लिए 18 साल है। यहाँ पर आप ध्यान रखिए कि शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड ट्राइब के लिए रिजर्वेशन का प्रोविज़न है, राइट। इसके बाद आ, महिलाओं के लिए 1/3, यानी आपको 1/3 रिजर्वेशन जो है कंपलसरी देना होगा। इसके अलावा कई राज्यों ने 50% तक प्रोविज़न किया, जैसे बिहार है, हरियाणा है, आ, बहुत सारे राज्य हो सकते हैं। इसके अलावा ये बताया गया कि 5 साल का एक फिक्स पीरियड होगा और अगर उससे पहले पंचायत भंग हो जाती है या कहीं ना कहीं सस्पेंड हो जाती है तो उस कॉन्टेक्स्ट में उसको री इलेक्शन करवाने का प्रोविजन है कि छः महीने के अंदर इलेक्शन कराई, जैसे कि लोकसभा या स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के कॉन्टेक्स्ट में होता है। स्टेट इलेक्शन कमीशन होगा, स्टेट फाइनेंस कमीशन होगा, ये सारे प्रोविजन है। यहाँ पर आप देखिए वॉलेंट्री प्रोविजन के अंदर जो मेन यहाँ पर डिस्कस किया गया कि क्या बैकवर्ड क्लासेस को जो रिजर्वेशन प्रोवाइड करना है ये वॉलेंट्री है, यानी सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी कर भी सकती नहीं भी कर सकती। इसमें बहुत सारे लीगल इश्यूज़ है जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा डिबेट इसको लेकर होती है और इसीलिए कई बार कोर्ट का डिसीजन जो है वो इसके फेवर में नहीं आया। और इलाहाबाद कोर्ट को भी, इलाहाबाद कोर्ट के डिसीजन को उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट चैलेंज करेगी सुप्रीम कोर्ट में, वहाँ पर क्या कोई इंपॉर्टेंट जजमेंट आएगी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। दो हज़ार बाईस, दो हज़ार तेईस का जो प्री होगा उसमें रिजर्वेशन खासकर आर्टिकल 15 और 16 काफ़ी ज़्यादा डिबेटेबल रहे, चाहे वो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन को लेकर हो, ओबीसी रिजर्वेशन को लेकर हो। आ, इसके अलावा अगर आप देखेंगे आ, जो कमीशन है जैसे national commission for schedule caste, schedule tribe, backward classes, इस तरह के भी डायरेक्ट और इनडायरेक्ट पॉलिटी में क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं। इसके ठीक राइट हैंड साइड में हम आगे जाएंगे और यहाँ पर कोविड नाइन्टीन के बारे में सरकार के द्वारा एक जानकारी दी गई है कि पहली बात कोविड के अंदर जो स्पाइक देखने को मिल रहा है वो पूरी दुनिया में, फ़िलहाल भारत में वेव जैसी सिचुएशन नहीं है। वेव क्या हो सकता है कि जब नंबर ऑफ़ केसेस जो डबल हो रहे हैं वो बहुत तेज़ी से केसेस इंक्रीज हो जाए, तो फिलहाल भारत में उस तरह का स्टेटस नहीं है। 6000 लोगों को अब तक टेस्ट किया गया पिछले वीक और 38 उनमें से पॉजिटिव मिले, खासकर इंटरनेशनल फ्लायर्स में से, यानी और उनमें से जो बी एफ सेवन जो वेरिएंट है जो चाइना में काफ़ी ज़्यादा एक्टिव, इसके बारे में कोई भी केस इंडिया में अभी नज़र नहीं आया। तो एक जानकारी दी गई कि हम किस तरीके सिचुएशन को प्रिपेयर कर रहे हैं, क्या हमारी प्लानिंग हो सकती है। भारत के मामले में अच्छी बात यह है कि इंडिया में वैक्सीनेशन जो है ऑलमोस्ट हुआ है और बड़ी संख्या में बूस्टर डोज भी हुई है, लेकिन चाइना में एक तो लगातार वो जीरो कोविड पॉलिसी में कहीं ना कहीं रिस्ट्रिक्ट रखा गया लोगों को, नेचुरली इन्फेक्ट नहीं हुए। दूसरा एक जो बड़ी प्रॉब्लम हुई कि वहाँ पर वैक्सीनेशन बहुत इफ़ेक्टिव नहीं रही है और तीसरा बूस्टर डोज नहीं दी गई है। तो इन सब के अलावा क्योंकि इंडिया में लॉकडाउन या रिस्ट्रिक्शन पहले फेज़ में आपको ज़्यादा नज़र आएगा, उसके बाद आ, कुछ रिस्ट्रिक्शन ज़रूर लगे, लेकिन आ, इतने हैवी नहीं कि लोगों की मूवमेंट को ही बंद कर दिया गया। इसके अलावा बताया गया कि डेफिनेटली सरकार ऑब्जर्व कर रही है यूनाइटेड स्टेट, पैसिफिक आइलैंड या जापान या दूसरी कंट्री में जिस तरह की एक्टिविटी है, और आ, हम लोग रैंडमली 2% उसमें टेस्टिंग कर रहे हैं और इस तरह कोई वेरिएंट फ़िलहाल देखने को नहीं मिला है। लेकिन हमने अपने हॉस्पिटल्स को कहीं ना कहीं प्रिपेयर रहने को कहा है और पैसेंजर जो भारत में आ रहे हैं, खासकर ऐसी कंट्री से जहां पर इन्फेक्शन के केसेस ज़्यादा है, उनके जो सैंपल्स है वो जीनोम सर्विलेंस के लिए भेजे जाएंगे। जीनोम सर्विलेंस, जीनोम सीक्वेंसिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है और UPSC का फेवरेट टॉपिक है बायोटेक्नोलॉजी का। जीनोम सीक्वेंसिंग में बेसिकली डिजीज़ को एनालिसिस किया जाता है, वायरस को जेनेटिकली आइडेंटिफाई किया जाता है कि ये किस तरीके से रिएक्ट कर रहा है, किस तरीके से ये आ, कहीं ना कहीं एक तरीके से स्टडी कह सकते हैं कि आप किसी वेरिएंट की प्रॉपर स्टडी करते हैं और उसके बारे में इफेक्टिव डिसीजन ले सकते हैं अगर जीनोम सीक्वेंसिंग के थ्रू उसको प्रॉपरली एनालिसिस किया जाए, राइट। तो ये एक बेसिक से इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिलेगी। आगे बढ़ते हैं इस पेज पे। इसके अलावा कोई पर्टिकुलर न्यूज़ नहीं है जो हमारे एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव से इम्पोर्टेंट हो। और इसके बाद अगर हम बात करें आ, कुछ छोटी छोटी लेकिन इंपॉर्टेंट न्यूज़ आपको देखने को मिलेगी जो राज्य वाला पेज है या स्टेट वाला जो पेज आता है। फॉर एग्जांपल मैं एक यहाँ पर एक न्यूज़ देख रहा था पेज नंबर फाइव पर। पेज नंबर फाइव पर एक न्यूज़ आई और उज़्बेकिस्तान की एक मिनिस्ट्री ने न्यूज़ जो है पब्लिश करी है। क्या है ये न्यूज़, क्या इसका इशू है और क्यों हमें ये पढ़नी चाहिए, उसके बारे में थोड़ा पढ़ते हैं। रिसेंट में आप अगर आपको याद होगा पिछले तीन चार महीने पहले एक केस हुआ था, एक कंट्री है गाम्बिया करके, वहाँ पर कुछ बच्चों की डेथ हो गई थी कि आ, कफ सिरप उनको पिलाएगी और ये कफ सिरप के बारे में एलिगेशन लगा कि वो इंडिया मेड है और उसके अंदर जो परमिटेबल लिमिट होती है उससे ज़्यादा कहीं ना कहीं कंटेंट अवेलेबल था जो कि अवेलेबल नहीं होना चाहिए था। इसी तरीके का एलिगेशन जो उज़्बेकिस्तान की मिनिस्ट्री ने लगाया है कि उनके देश में अट्ठारह बच्चों की डेथ हुई है इस एक तरीके से जो कफ सिरप उसको पीने की वजह से, और ये बनाई है इंडिया के द्वारा, इंडिया में किसी फर्म के द्वारा जिसका नाम है मैरियन बायोटेक करके, ठीक है। तो यहाँ पर ये बताया गया कि 18 बच्चों की डेथ हुई है रेस्पिरेटरी डिजीज़। रेस्पिरेटरी डिजीज़ क्या हो सकती है, उनको सांस लेने में प्रॉब्लम हुई होगी, राइट। इसके अलावा यहाँ पर दो तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें। पहली बात तो बताया गया कि इन कफ सिरप के अंदर एथाइलिन ग्लाइकोल इसका जो कंटेंट है ये एक तरीके से एक लिमिट से ज़्यादा कंटेन कर रहा था। सेकेंड ये बताया गया कि ये केस सिमिलर सा नज़र आता है जो गाम्बिया के अंदर केस हुआ था और वहाँ पर भी हमने देखा कि अनएक्सेप्टेबल लेवल तक डाइथाइलिन ग्लाइकोल और इथाइलिन ग्लाइकोल ये दो कंटेंट जो नहीं होने चाहिए थे वहाँ पर ये अवेलेबल थे, ठीक है। तो ये एलिगेशन उस टाइम भी लगा था, हालांकि उस टाइम जो कंपनी थी वो थी मेडन फार्मा और अब जो है वो डिफरेंट कंपनी है, राइट। इसके अलावा ये बताया गया कि भाई हेल्थ मिनिस्टर जब सवाल पूछा गया कि आपका क्या ओपिनियन है तो इसके बारे में बताया गया कि जानकारी है लेकिन कमेंट नहीं किया गया। आ, इसके अलावा दो तीन और चीज़ें। पहली बात तो आप देखोगे बच्चों को जो कफ सिरप पिलाई जाती है और जो अडल्ट को कफ सिरप पिलाई जाती है उसमें डोजेज में डिफरेंस होना चाहिए था, वो नहीं किया गया और कंटिन्यू जो है हाई डोजेज पिलाई गई जिसकी वजह से प्रॉब्लम हुई। दूसरा बड़ी प्रॉब्लम क्या है, जो कंटेंट नहीं होने चाहिए थे। फॉर एग्जांपल जब हमने गाम्बिया के अंदर ये देखा कि डाई इथाइलिन ग्लाइकोन है या फिर इथाइलिन ग्लाइकोल, ये नहीं होने चाहिए थे, अगर ये प्रेजेंट कर रहे हैं जिसकी वजह से उनको कई तरह की प्रॉब्लम हुई।
चाहे वो कार्डियोवास्कुलर प्रॉब्लम है, एक्यूट किडनी प्रॉब्लम है, वो सारी चीज़ें। इसके अलावा वोमिटिंग, फेंटिंग, ये सारी चीज़ें तो है ही, लेकिन जो मेन प्रॉब्लम होती है कार्डियोवास्कुलर, उनको हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम हुई और किडनी फेल होकर गई, जिसकी वजह से बड़ी संख्या में लोगों की डेथ हुई, खासकर बच्चों की। और जब बच्चों की डेथ होती है तो ये मामला डेफिनेटली बहुत सेंसिटिव होता है इस पर्सपेक्टिव में भी, क्योंकि इसके इम्पैक्ट को डेफिनेटली ऑब्जर्व किया जाता है। हालांकि भारत सरकार ने पहले बताया था कि डब्ल्यू एच ओ ने कहीं ना कहीं जो लिंक किया था गाम्बिया वाले केस में, वो प्रीमेच्योर था। इन सब से इम्पैक्ट क्या पड़ता है, भारत की फार्मा इंडस्ट्री पर नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है, उसकी इमेज पर नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है और भारत की इमेज पर भी नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है इस तरह की चीज़ों की वजह से। खैर, उज़्बेकिस्तान को ऑब्जर्व करते हैं ज्योग्राफिकली कहाँ पर ये लोकेट है। उज़्बेकिस्तान एक सेंट्रल एशियन कंट्री है। सेंट्रल एशियन कंट्री में टोटल पांच कंट्री आती है, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान। ठीक है, ये हो गया उज़्बेकिस्तान, टोटल पांच हो जाएगी। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे इन चारों से तो बाउंड्री शेयर करता ही है, लेकिन एक और कंट्री है जिसका नाम है अफगानिस्तान, उसके साथ भी अपनी बाउंड्री शेयर करता है। तो उस पर्सपेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, राइट। आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, जब आप कजाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान, क्योंकि उज़्बेकिस्तान काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रही है क्योंकि शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की यहाँ पर मीटिंग हुई थी। और इसके अलावा सवाल ये है कि अगर आपको इस पर्टिकुलर ब्लू कलर का एरिया देखेंगे तो एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है ये, आपको आइडेंटिफाई करना है कि कजाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के बीच में ये जो ब्लू पॉइंट है ये बेसिकली है क्या, या इसको क्या बोला जाता है, इसको आप आइडेंटिफाई करेंगे, इसके बारे में कमेंट करेंगे और उसके बाद आप नीचे आ, इसमें पहले क्वेश्चन के रूप में उसको आंसर करेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इसके बाद पेज नंबर नाइन पे टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट में मैं इसको ऑब्जर्व कर रहा था। बेसिकली एक स्टोरी टाइप में कवर करी गई है और ये टॉपिक बेसिकली क्या है, कास्ट सेंसस को लेकर, कि कास्ट सेंसस को लेकर एक डिबेट है कि क्या देश के अंदर कास्ट सेंसस या जाति आधारित जनगणना होनी चाहिए, इसके क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं, क्या इसके जो प्रिविलेज्ड ग्रुप है उनको क्या बेनिफिट होंगे, जो अंडर प्रिविलेज्ड ग्रुप है उनको क्या बेनिफिट होंगे, वो सारी चीज़ें इसमें कहीं ना कहीं एक एनालिसिस को लेकर। और जो जाति आधारित जनगणना, ये आपको बिहार, उत्तर प्रदेश, इसमें काफ़ी ज़्यादा पॉलिटिकली डिबेट भी हुई है कि ये होना चाहिए नहीं होना चाहिए, वो सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। एक स्टडी टाइप में करी गई है। ठीक है, इसके बाद जो मेन न्यूज़ आप देखेंगे वो होगा नेक्स्ट पेज पे। रशियन में बेसिकली क्या हुआ है कि रशिया के जो एक क्रिटिक माने जाते हैं उनकी डेथ हुई थी उड़ीसा के अंदर। ये काफ़ी ज़्यादा हाईलाइटेड इशू है और इनकी डेथ को लेकर काफ़ी डिबेट हो रही है कि क्या रशिया ने इंडिया के अंदर जो उनके क्रिटिक रह रहे थे या उनके जो बिजनेसमैन थे या कहीं ना कहीं जो इंडिया के अंदर पार्टी करने जो भी करने के लिए आए थे, वो उनकी यहाँ पर डेथ होना डेफिनेटली कई सारे सवाल हैं। ऑफिसर ने बताया कि पोस्टमार्टम में मल्टीपल इंजरी देखने को मिली है। एक दो व्यक्ति थे, एक की कार्डियोवास्कुलर यानी हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम की वजह से डेथ हुई है, दूसरे की जो डेथ हुई है वो हुई है कि वो बालकनी से गिर गया और उसकी डेथ हो गई। खैर ये केस जो है डेफिनेटली बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड है और भारत और रशिया के रिलेशन के हिसाब से भी और जिस तरीके से इसकी डेथ हुई है उनको लेकर भी, ठीक है। इसके बाद रिजर्वेशन को लेकर अगेन जो आ, हमने फ्रंट पेज पे पढ़ा था, ओबीसी कोटा को लेकर जो आ, एक तरीके से अर्बन लोकल बॉडीज़ या रूरल लोकल बॉडीज़ के अंदर इलेक्शन के बारे में जो डिबेट हो रही है, उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ये चाहती है कि रिजर्वेशन दिया जाए। इलाहाबाद हाई कोर्ट की अगर आप कटिंग को पढ़ेंगे तो उन्होंने बताया था कि जब भी आप इलेक्शन को नोटिफाई करें, सीट को नोटिफाई करें, इसमें शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब की जो सीट उनको रिजर्वेशन के अलावा बाकी सारे सीट को जनरल और ओपन कैटेगरी के लिए कहीं ना कहीं नोटिफाई करें। पर्टिकुलर आप नोटिफाई नहीं कर सकते कि आप इनको नोटिफिकेशन देंगे, ठीक है, या ओबीसी कम्युनिटी को यहाँ पर इम्प्लीमेंटेशन करेंगे, क्योंकि मैंने हमने आ, पहले पढ़ा कि ये जो रिजर्वेशन है अर्बन लोकल बॉडीज़ और रूरल लोकल बॉडीज़ में, ये वाला कि रिजर्वेशन देना है कि नहीं देना बैकवर्ड क्लासेस को, आ, ये वॉलेंट्री प्रोविज़न है, न कि कंपलसरी। जैसे शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड ट्राइब के केस में ये कंपलसरी है, बाकी केसेस में ये वॉलेंट्री है, राइट। इसके बाद जी ट्वेंटी कैंपेन को लेकर ऑनलाइन सेफ्टी, डिजिटल इनोवेशन, इन सारी चीज़ों को लेकर कहीं ना कहीं एक अनवेल किया गया। जैसे जैसे जी ट्वेंटी दो हज़ार तेईस की समिट का टाइम नज़दीक आता जाएगा, बहुत सारी एक्टिविटी जो है वो होने वाली है जी ट्वेंटी में। जी ट्वेंटी क्या है? दुनिया की बीस बड़ी इकोनॉमी, ठीक है, जिसमें डेवलप्ड कंट्री भी आती है और डेवलपिंग कंट्री भी आती है, क्योंकि इकोनॉमी के हिसाब से जो टॉप ट्वेंटी कंट्री आती है वो इसके अंदर होगी। और बहुत सारी चीज़ों को लेकर इसमें डिस्कशन हो रहा है। फॉर एग्जांपल साइबर हाइजीन है, और जिस तरीके से डिजिटल वर्ल्ड बढ़ रहा है तो उसमें किस तरीके से हम लोग इन चीज़ों को मेंटेन करेंगे, ये भी अपने आप में इम्पोर्टेंट है, राइट। दो हज़ार तेईस में सितंबर में नौ दस सितंबर को समिट होने वाली है। इसके अपने विशेष मायने हैं और इसका इम्पैक्ट इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये समिट इंडिया के अंदर हो रही है और इसके बाद ये समिट जो है वो आ, अपने आप में विशेष होगी 2023 में, क्योंकि इसके बाद अगर हम बात करें नैकेवली समिट होगी और शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की भी इम्पोर्टेंट मीटिंग होगी। 2023 हमारे लिए विशेष है एज ए कंट्री। इसके बाद अगर हम बात करें नेक्स्ट पेज पे थोड़ी पॉलिटिकल न्यूज़ आपको नज़र आएगी और इसके अलावा कुछ खास नहीं है, लेकिन उसके ठीक नेक्स्ट पेज पे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। जैसे कि पेज नंबर ट्वेल्व पे अगर हम बात करें तो पहली बात, एयर सुविधा जो पोर्टल है उसको फिर से रीओपन कर दिया जाएगा। एयर सुविधा पोर्टल बेसिकली क्या है कि आप कुछ कंट्री के लिए कि कोई कैन, कोई नागरिक अगर इन कंट्री से आ रहा है तो भाई ये उसको R T P C R test negative एक तरीके शो करना पड़ेगा, उसके बाद ही वो कंट्री के अंदर एंटर कर सकता है। जैसे जापान, साउथ कोरिया, थाईलैंड और चाइना और सिंगापुर, इन कंट्री को एक तरीके से सेल्फ डिक्लेरेशन देना पड़ेगा कि आपका कोविड नाइन्टीन स्टेटस क्या है। तो इसको मैंडेटरी कर दिया गया। अभी ये प्लानिंग थी कि इसको विड्रॉ कर दिया जाएगा, लेकिन जैसे ही कोविड नाइन्टीन केसेस इंक्रीज हुए चाइना के अंदर, इसको फिर से री इंट्रोड्यूस करने के बारे में डिस्कशन किया गया, राइट। इसके बाद प्रवीण कुमार श्रीवास्तव को C V C chief vigilance commissioner जो है अपॉइंट किया गया है और central sorry central vigilance commissioner इनको अपॉइंट किया गया है। और ये क्यों किया गया? क्योंकि सुरेश एन पटेल इनका टर्म कंप्लीट हो गया है और एंटी करप्शन वॉचडॉग की तरह इसको कंसिडर किया जाता है सेंट्रल विजिलेंस कमीशन को, राइट। सेंट्रल विजिलेंस कमीशन को लेकर आपसे दो सवाल है। पहला, सेंट्रल विजिलेंस कमीशन का जब अपॉइंटमेंट होता है तो उस अपॉइंटमेंट के लिए क्या किसी कमेटी की रिक्वायरमेंट होती है कि इस कमेटी की रिकमेंडेशन पर अपॉइंट किया जाए? और सेकंड क्वेश्चन ये है कि जब हम सेंट्रल विजिलेंस कमीशन के बारे में पढ़ते हैं तो क्या ये किसी कमेटी की रिकमेंडेशन पर बना था? ये जो ऑर्गेनाइजेशन है क्या ये किसी कमेटी की रिकमेंडेशन पर बना है या इसके अपॉइंटमेंट में किसी कमेटी का इंपॉर्टेंट रोल होता है? तो वो उस कमेटी के अंदर कौन-कौन मेंबर होते हैं वो आपको आइडेंटिफाई करने और उसके बारे में आप नीचे कमेंट करेंगे, ठीक है। इसके बाद रोड एक्सीडेंट, रोड फैटिलिटीज़ या एक्सीडेंट की वजह से रोड हाईवे पर जो डेथ होती है उनका एक डेटा प्रोवाइड किया गया। 2020 में कोविड के बाद ये माना गया कि नंबर ऑफ़ केसेस में इंक्रीज देखने को मिला। यहाँ पर आप देखेंगे 2021 में लगभग एक लाख बयालीस हज़ार एक सौ तिरसठ लोगों की कहीं ना कहीं फैटिलिटीज़ हुई या डेथ इसमें हुई है रोड एक्सीडेंट की वजह से। इसमें कई सारे डेटा प्रोवाइड किए गए हैं। पहला अगर हम बात करेंगे, पहली बात तो 2019 के कंपेयर में 2021 में कहीं ना कहीं 1.9% इंक्रीमेंट देखने को मिला। और एक जो बड़ी प्रॉब्लम है वो ये कि 100 एक्सीडेंट में जो लोगों की डेथ होती थी उसका नंबर इंक्रीज हो गया, यानी एक्सीडेंट की वजह से कैजुअलिटीज़ का जो नंबर, एक तो होता है एक्सीडेंट जिसमें चोट लग गई, एक इसमें फैटिलिटी हो गई कि डेथ हो गई है, वो नंबर भी कहीं ना कहीं इंक्रीज हुआ। अगर सौ डेथ, सौ एक्सीडेंट हो रहे हैं उसमें से 37.3 लोगों की डेथ हो रही है, तो ये एक बड़ा नंबर है। ये डेटा रिलीज़ किया गया ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री के द्वारा, राइट। इसके अलावा ये बताया गया कि इसमें टोटल चार लाख बारह हज़ार चार सौ बत्तीस एक्सीडेंट हुए। इतने नंबर को हो सकता है कन्फ्यूज़न क्रिएट हो, लेकिन इसमें मेन मेन जो चीज़ें हैं डेफिनेटली जब रोड एक्सीडेंट होता है तो यंग अडल्ट पर सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचता है। और अगर आप कंपेयर करेंगे कि 60 प्लस और अगर दो व्यक्ति मान लेते एक्सीडेंट होते हैं 60 प्लस और एक 60 से कम है, तो 60 प्लस की सर्वाइव करने की जो टाइमिंग है वो कम होती है। इसके अलावा अलग अलग रीज़न बताए गए कि इसमें क्या इसमें रीज़न था। एक तो पीछे से जो वाहन को टक्कर मारते हैं, जैसे टोटल रोड एक्सीडेंट जो होते हैं हेड ऑन कोलिजन हो या इससे पहले हिट फ्रॉम बिहाइंड यानी पीछे से जो हिट करता है व्हीकल को उसकी वजह से हेड ऑन कोलिजन हो या आ, कहीं ना कहीं हिट एंड रन हो, हिट फ्रॉम साइड हो, ट्रैफिक रूल्स का वॉल्यूशन करना हो, ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं मेजर कॉजेज़ के रूप में कंसिडर किए गए। इनके अलावा सबसे बड़े डेफिनेटली नेशनल हाईवे पर सबसे ज़्यादा केस हुए एक्सीडेंट के, इसके बाद स्टेट हाईवे पर और उसके बाद जो रिस्पेक्टिव स्टेट जो एक तरीके से डिस्ट्रिक्ट लेवल रोड होते हैं। उत्तर प्रदेश सबसे ज़्यादा एक्सीडेंट होते हैं, इसके बाद तमिलनाडु, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, राजस्थान, तमिलनाडु, इन सब में केस हुए। तमिलनाडु, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, यहाँ पर जो नंबर ऑफ़ केस है या फैसिलिटीज़ है वो 2019 के कंपेयर में काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हुई, उसके अंदर इंक्रीमेंट देखने को मिला है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, जो नेक्स्ट पेज होगा वो होगा फॉरेन अफेयर, यानी दुनिया में इस टाइम पे क्या चल रहा है उसके बारे में एक इन्फॉर्मेशन। देखो वर्ल्ड में बहुत सारी चीज़ें इस टाइम पे चल रही है। फॉर एग्जांपल नेपाल के नए नए प्राइम मिनिस्टर बने प्रचंड कुमार दहल और सॉरी पुष्प कुमार दहल। इनके प्राइम मिनिस्टर बनने का बड़ा इंटरेस्टिंग सा फेज रहा है और ये माना जाता है कि नेपाल की पॉलिटिक्स में आ, कहीं ना कहीं इतने ज़्यादा कह सकते हैं अवसरवादिता है कि ओपोजिशन के साथ सरकार बनाना, सरकार के साथ ओपोजिशन में चले जाना, ये बहुत नॉर्मल सा आपको नज़र आएगा नेपाल के अंदर। और अभी UPSC 2022 के जिनके इंटरव्यू होंगे उनसे डेफिनेटली ये सवाल पूछा जाएगा कि आपको क्या लगता है कि डेमोक्रेसी पूरी दुनिया में सक्सेसफुल हो गई है और मल्टीपोलर डेमोक्रेसी यानी पूरी दुनिया में जो डेमोक्रेसी है उसमें आपको क्या लगता है कि इस तरह का एग्जाम्पल जो नेपाल में हम आज के टाइम पे देखते हैं क्या ये सक्सेसफुल आप डेमोक्रेसी बोलेंगे या अनसक्सेसफुल डेमोक्रेसी बोलेंगे, इसको लेकर काफ़ी डिबेट हो सकती है। इनके अलावा यूनाइटेड स्टेट के अंदर बर्फीला तूफान की वजह से लोगों में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आई, बांग्लादेश में पहली मेट्रो आई, कोविड नाइन्टीन चाइना में चल रहा है। इनके अलावा कोई पर्टिकुलर न्यूज़ नहीं है। हालांकि कुछ चीज़ें आप ध्यान रखना, जैसे कई प्लेसेस कंटिन्यू न्यूज़ में रहते हैं, जैसे वेस्ट बैंक काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर नज़र आता है, वेस्ट बैंक हो, गोलन हाइट्स हो, इसके अलावा गाजा स्ट्रिप हो, टू स्टेट पॉलिसी के बारे में जब हम डिबेट करते हैं तो ये इजराइल और फिलिस्तीन इनके बीच में काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहता है। तो ये जो प्लेसेस है इनको जस्ट एक बेसिक आइडिया के साथ ध्यान में रखना ये इम्पोर्टेंट है और इनके इम्पैक्ट को खासकर ज्योग्राफिकल पर्सपेक्टिव से प्री में आपको ऑब्जर्व करने को मिलेगा। इसके बाद अफ़गानिस्तान में अगेन सीरिया सॉरी सरिया सिस्टम को लागू कर दिया गया है और आई फॉर एन आई इसका मतलब होता है कि अगर कोई व्यक्ति किसी की आँख को फोड़ देता है या डैमेज करता है तो उसको एज ए पनिशमेंट भी इसी तरीके का पनिशमेंट मिलेगा। सही है गलत है ये अलग बात है, लेकिन एक चीज़ श्योर है कि अफ़गानिस्तान के जो सामान्य नागरिक है उनके लिए सारी चीज़ें बहुत ख़तरनाक लेवल है, खासकर अफ़गानिस्तान की महिलाओं के लेकर, क्योंकि उनकी एजुकेशन पर उनके जॉब पर कंप्लीट रिस्ट्रिक्शन लगा दिया गया है। और आ, मैंने कई बार पहले भी बताया था कि सरकार बनाने में और सरकार चलाने में अंतर होता है। ये अंतर कैसे होता है? सरकार बनाना बहुत ही बनाना क्या है, मतलब फोर्सफुली अपने अपने प्रेसिडेंट को हटाया और सरकार वहाँ पर बनाई। लेकिन सरकार चलाने के लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ें है वो है पैसा। आपको पैसा कहाँ से आएगा? पैसे के बिना सरकार नहीं चलेगी। इकोनॉमी बहुत इंपॉर्टेंट है। जिस जिस भी सरकार की इकोनॉमी स्ट्रॉन्ग होगी वो सर्वाइव कर पाएगी, लेकिन इकोनॉमी नहीं होगी तो फिर उसके सर्वाइविंग के चांसेस कम हो जाते हैं। दुनिया में किसी कंट्री ने उनको मान्यता नहीं दी है, आ, बहुत सारे रिस्ट्रिक्शन है, इन सब के बीच में कैसे सर्वाइव करेंगे ये बड़ा सवाल होगा। इसके बाद आ, कुछ छोटी छोटी न्यूज़ आपको नजर आई, जैसे रिलायंस जियो ने इंट्रोड्यूस कर दिया है फाइव जी सर्विसेज को। 2023 में one of the favourite topic हो सकता है कि फाइव जी सर्विसेज के अप्लीकेशन क्या क्या है। और ये सवाल एज ए थर्ड क्वेश्चन आप लोगों से भी है कि फाइव जी सर्विसेज या फिफ्थ जनरेशन को लेकर जो इम्प्लीमेंटेशन होने जा रहा है इसके मेजर एप्लीकेशन क्या हो सकते हैं, क्या बदल सकती है इसके थ्रू चीज़ें। साइंस एंड टेक्नोलॉजी का एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होगा, राइट। इसके बाद फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को लेकर यहाँ पर एक डेटा दिया गया कि देश में फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट कई तरह का हो सकता है, जिसमें मेजर तरीके से अगर हम बात करें दो मान लेते हैं, एक है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, एक है foreign institutional investment. Foreign direct investment क्या होगा कि आपको स्ट्रांगली विजिबल नज़र आए, एक स्टेबल इन्वेस्टमेंट आपको नज़र आए। फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट क्या हो सकता है? फॉर एग्जांपल किसी फॉरेन कंपनी ने मान लेते रिलायंस के कोई शेयर खरीद लिए तो उनके लगेगा कि यहाँ हमें बेनिफिट नहीं तो कभी भी विड्रॉ कर सकते हैं। लेकिन फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में स्टेबिलिटी होती है, इसलिए ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन यहाँ पर एक जो प्रॉब्लम है कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के अंदर ये इन्वेस्टमेंट नहीं आ रहा है, ये आ रहा है सर्विस सेक्टर के अंदर, राइट। फॉर एग्जांपल एक डेटा दिया गया 2014 से 2020 तक ये uh, कहीं ना कहीं इंक्रीज हुआ सर्विस सेक्टर के अंदर, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के अंदर ये स्लो है। uh, जो भी फॉरेन कंपनी है या फॉरेन जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं वो एक तरीके से trading, telecom, banking, insurance, IT business, इन तरह, इस तरह के जो सोर्सेज उसमें कर रहे हैं। रिसेंट में हमने देखा कि प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव लिए गए जो एप्पल, सैमसंग, फ्लेक्सट्रॉनिक्स और नोकिया, इस तरह की कंपनी ने भारत में इन्वेस्टमेंट को अनाउंसमेंट किया कि हम लोग यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करेंगे। और इन सब चीज़ों से आइडिया लगता है कि देश के अंदर जो इन्वेस्टमेंट है वो बेसिकली सर्विस सेक्टर के अंदर ही हो रहा है ज़्यादातर, न कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के अंदर। कई बार हमें आ, जब इकोनॉमी को ऑब्जर्व करते तो हमारी इकोनॉमी को सर्विस सेक्टर बेस्ड इकोनॉमी माना जाता है, क्योंकि हमने अगर आप देखेंगे हमारी जीडीपी का बड़ा हिस्सा सर्विस सेक्टर से आता है, लेकिन हमारी पॉपुलेशन का जो बड़ा हिस्सा आज भी काम कर रहा है वो प्राइमरी सेक्टर के अंदर, एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर कर रहा है। तो ये एक गैप क्रिएट हो रहा है जिसकी वजह से एक तो जॉब क्रिएट नहीं हो पा रही है, दूसरा जॉब जो है वो कहीं ना कहीं जिसको बोल सकते हैं कि परमानेंट नहीं है या टेम्परेरी बेसिस पर है, या एक तरीके से अनऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर जॉब जो है ज़्यादा क्रिएट हो रही है। इसके बाद यहाँ पर एक स्टेटमेंट आप देखेंगे सिविल एविएशन मिनिस्टर की ज्योतिरादित्य सिंधिया की, इन्होंने कहा कि हमारी इकोनॉमी जो है वी शेप इकोनॉमी के हिसाब से रिकवरी कर रहा है। ये जो वर्ड कई बार आप देखेंगे वी शेप इकोनॉमी क्या होती है, एक वी शेप होती है, डब्ल्यू शेप होती है, अलग अलग के शेप होती है, इनमें थोड़ा अंतर आप समझ लीजिए। वी शेप का मतलब क्या होता है कि मान लेते हैं कि इकोनॉमी ग्रोथ कर रही थी, कुछ एक्टिविटी हुई जिसकी वजह से तुरंत कोलैप्स हो गई और फिर तेज़ी से रिकवर करना शुरू होगी, ये हो गया वी शेप। एक होता है डब्ल्यू शेप। डब्ल्यू शेप क्या होगा कि इकोनॉमी रिकवर, कहीं ना कहीं इकोनॉमी ठीक थी, फिर डाउनफॉल हुई, फिर रिकवर करी, फिर डाउनफॉल हुई, फिर रिकवर करी, तो ये एक्टिविटी एक साइकिल्स आए। के शेप, के शेप इकोनॉमी का मतलब होता है कि जैसे इकोनॉमी में कोई दिक्कत है, ठीक है, तो मान लेते हैं पाँच सेक्टर है या छः सेक्टर है, छः में से तीन सेक्टर तो रिकवर कर रहे हैं, तीन सेक्टर अभी भी रिकवर नहीं कर रहे हैं। ये बहुत सिंपल सी एक डेफिनेशन, हालांकि इनके TECHNICAL डेफिनेशन जो वो आपको डिफरेंट देखने को मिलेगी। इसके बाद यहाँ पर एक जानकारी दी गई, कोविड नाइन्टीन सर्ज जो चाइना के अंदर हुआ है उसकी वजह से ऑयल प्राइसेस के अंदर थोड़ी कमी देखने को मिली और जो इंडिया के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है। पहली बात तो हम लोग बड़ी संख्या में तेल को इंपोर्ट करते हैं, हालांकि एक अच्छी न्यूज़ हमारे लिए ये रही कि हमने पिछले कुछ महीनों में सबसे ज़्यादा तेल इंपोर्ट किया है रसिया से, लेकिन अभी भी हम 85% ऑयल इंपोर्ट कर रहे हैं और ऑयल इंपोर्ट जितना ज़्यादा होता है और अगर ये कॉस्टली होता तो हमारे करंट अकाउंट डेफिसिट, हमारी करेंसी, इसके अलावा अगर हम बात करें ट्रेड डेफिसिट, ये सारे चीज़ जितने भी एक तरीके से नेगेटिवली हमें इम्पैक्ट करता है, जितना ज़्यादा हमें ये महंगा मिलता है। और दूसरा, अगर तेल हम महंगा खरीदेंगे तो देश में महंगा बेचेंगे, जिसकी वजह से हमारी जो ग्रोथ रेट है उस पर भी नेगेटिवली इम्पैक्ट करता है। इसके बाद यहाँ पर एक जानकारी दी गई कि ऑस्ट्रेलिया और यूनाइटेड अरब अमीरात के साथ जो ट्रेड पैक्ट हुए हैं, भारत सरकार कई कंट्रीज़ के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के को लेकर कंसल्टेशन कर रही है। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का बहुत सिंपल सा मतलब है कि ट्रेड को थोड़ा स्मूथ कर दिया जाए, बैरियर्स को ख़त्म किया जाए, और या तो जब एक कंट्री से दूसरी कंट्री में ट्रेड होगा उसमें टैरिफ कम से कम कर दिया जाए या जीरो कर दिया जाए, तो एक प्रोविज़न होता है। इसकी वजह से क्या होता है कि एक तो एक्सपोर्ट बूस्ट होता है, दूसरा आ, लोग एक दूसरी कंट्री में एक्टिविटी करने के लिए या आ, बड़ी संख्या में जॉब क्रिएट होती है। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के बहुत सारे बेनिफिट है। यूनाइटेड अरब अमीरात और ऑस्ट्रेलिया के साथ जो एग्रीमेंट्स हुए हैं ट्रेड एग्रीमेंट, इनके बेनिफिट को ही ऑब्जर्व किया गया है कि ओवरऑल इनके क्या बेनिफिट हो सकते हैं। और ये बताया गया कि जैसे ऑस्ट्रेलिया के साथ अगर हम एक्सपोर्ट के बारे में बात करते हैं, आज के टाइम पे साढ़े तीन सौ मिलियन डॉलर की केवल जेम एंड ज्वेलरी सेक्टर है, ये आने वाले तीन साल में आठ सौ मिलियन डॉलर तक हो जाएगा। इसी तरीके से यूनाइटेड अरब अमीरात जो कि इंडिया का बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेड पार्टनर है, वहाँ भी हमारे ट्रेड रिलेशन अगर स्ट्रेंथन होते हैं तो उसके ओवरऑल इम्पैक्ट को हम लोग ऑब्जर्व करेंगे पॉजिटिव टर्म्स में, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आज के the Hindu news analysis में आपको देखने को मिलेगी। Thank you all, जय हिंद।